इस समय पे आप कोई भी टीवी चैनल खोल करके देख लो, सारे के सारे चीख चीख के बता रहे हैं भाई Bull run आने वाला है, Bull run आने वाला है। वही टीवी चैनल आज से जस्ट एक साल पहले कहे थे भाई Bull run नहीं आएगा, इंडिया की इकोनॉमी बर्बाद हो जाएगी because Ukraine Russia की वॉर हो रही है, पैलेस्टीन की वॉर हो रही है, इंडिया तो नेट इंपोर्टर है ऑयल का, तो फिर हम कैसे ही पैसा कमा पाएंगे। अब वही टीवी चैनल आपको चार दिन बाद आके बोलेंगे कि भाई मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, इक्कीस हज़ार पाँच सौ के आसपास पहुंच चुका है। अब एक रिटेल इन्वेस्टर ने अगर इन्वेस्ट नहीं करा वो तो पैसे कैसे कमा पाएंगे। अब आप और मैं परेशान है कि भाई हमें पता कैसे चले कि Bull run आने वाला है, ताकि हम पहले से प्रिपेयर रहें, मैक्सिमम पैसा इन्वेस्ट करें और मैक्सिमम रिटर्न निकाल के लेके आ पाएं, क्योंकि टीवी वालों के भरोसे रहे तो हमारा तो कुछ नहीं होने वाला। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको दस ऐसे पॉइंट बताने वाला हूं कि आपको हमेशा ये एनालाइज करना है और आपको समझना है कि ये जो पॉइंट्स हैं ये आने वाले टाइम पे कैसे बिहेव करेंगे आपकी इकोनॉमी के लिए। हो सकता है आप इंडिया में इन्वेस्ट करो, यूएस में इन्वेस्ट करो, यूरोप में इन्वेस्ट करो, कहीं पे भी इन्वेस्ट करो, ये दस पॉइंट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो मेरा नाम है abhishek_upadhyay, आप देख रहे हैं CoffeeThinkers। तो आज समझते हैं ऐसे कौन से दस पॉइंट है जो कि आपको अर्ली एंट्री में बेनिफिट दिखा सकते हैं। हमने हिस्ट्री ऑफ Bull run वाली वीडियो के अंदर ये समझा था कि Bull run का ये मतलब नहीं है कि हर एक इकोनॉमी काफी तेजी से भागेगी। जैसे नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर यूएस के अंदर Bull run था, जापान के अंदर Bull run नहीं था। लेकिन यूएस के अंदर Bull run था, उसके बाद जब जापान के अंदर Bull run आया तो सबसे एक मेजर चीज थी जो आपको देखने को मिली थी, क्या उनकी जो इकोनॉमी थी वो काफी अच्छे लेवल पे एक्सपेंड हो रही थी। इकोनॉमी एक्सपेंड होने का क्या मतलब है? मतलब मार्केट के अंदर ग्रोथ दिख रही है, जितने भी कंपनियां हैं वो अच्छे रेवेन्यू निकाल करके लेके आ पा रही हैं। जो एक नॉर्मल बंदा है उसके पास पैसा है, जिसको हम पर कैपिटा इनकम कहते हैं। अगर आप आज की डेट में इंडिया की पर कैपिटा इनकम देखोगे तो ढाई हजार डॉलर के आसपास है ईयरली लेवल पे। अब ज्यादातर लोग बुलिश हैं कि जो इंडिया की पर कैपिटा इनकम है वो आने वाले टाइम पे पांच हजार डॉलर तक जा सकती है ईयरली लेवल पे। अब अगर आप देखोगे तो इंडिया के बारे में ये भी कहा जा रहा है कि पांच ट्रिलियन दस ट्रिलियन इकोनॉमी बहुत ही जल्दी बन सकती है, because हमारी जीडीपी ग्रोथ भी काफी ज्यादा अच्छी है। तो अगर आप देखते हो तो जो हिस्ट्री में हमें देखने को मिला उस जगह पे Bull run आने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, जहां पे इकोनॉमी एक्सपेंशन के चांसेस बढ़ते हैं, जैसे यूएस और जापान में एक बार हो चुका है। और वही चीज इस समय पे आपको इंडिया के अंदर देखने को मिल रही है, क्योंकि जो हमारी जनरेशन है वो यंग जनरेशन है, यहाँ पे जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ सकती है, यहाँ पे तो जीडीपी है वो बढ़ सकती है, यहाँ पे जो कंपनी के रेवेन्यूज हैं वो बढ़ सकते हैं। और ये पहला ट्रिगर होता है Bull run लाने का, जो कि हमारी इंडियन इकोनॉमी में दिख रहा है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है लो इंटरेस्ट रेट। जब भी लो इंटरेस्ट रेट होता है तो जो इंडस्ट्री होती है वो कहती है कि भाई मुझे इस समय पे सस्ते प्राइस पे लोन मिल जाएगा, तो जो मेरी ये चार कंपनियां हैं ना, मैं इसको बढ़ा करके पांच या छह कंपनियां कर लेता हूँ लोन लेकर के। इस समय पे उन्हें इंटरेस्ट रेट कम देना पड़ेगा और उनकी प्रोडक्शन बढ़ जाएगी, मतलब रियल टाइम में उसके अंदर ग्रोथ देखने को मिलेगी इकोनॉमी में। तो उससे क्या होगा, उससे ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्रियां बनेंगी, ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को नौकरियां मिलेंगी, तो क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा लोग स्पेंड करना चाहेंगे, ज्यादा से ज्यादा स्पेंड करेंगे तो कंजम्पशन जीडीपी बढ़ेगा, कंजम्पशन इकोनॉमी बनेगी। इंडियन हमारी इंटरनल कंजम्पशन इकोनॉमी है, मतलब इंडिया के अंदर जितना सामान बनता है उसका फोर्टी टू सेवेंटी परसेंट के आसपास इंडिया खुद ही कंज्यूम कर लेता है।
तो जो हमारी इकोनॉमी है वो कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी है और जो कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी होती है उसका फ़ायदा ये होता है, हम बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं है बाहर के देशों के ऊपर कि हम सामान बनाएंगे, एक्सपोर्ट करेंगे तभी हमारी इकोनॉमी बढ़ेगी। नहीं, हम सामान बनाएंगे, हमारे इंटरनल लोग ही कंज्यूम कर लेंगे तो भी हमारी इकोनॉमी काफ़ी अच्छे लेवल पे एक्सपेंड कर सकती है। डेफिनेटली अगर हम एक्सपोर्ट करते हैं तो हमारे पास ज़्यादा यूएस डॉलर आता है, जिस वजह से हमें ग्रोथ मिलती है, लेकिन लो इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट होने की वजह से भी ये सारी चीज़ें पॉसिबल है। वो एक सेकंड लेवल ऑफ ट्रिगर होता है Bull run के लिए, because वहाँ पे ग्रोथ आपको रियल टर्म में काफ़ी ज़्यादा दिखती है। थर्ड मेजर पॉइंट आता है कि अगर लो इंटरेस्ट रेट है और ग्रोथ ज़्यादा है, कंपनियां ज़्यादा प्रोडक्शन कर रही हैं, तो इसका ये मतलब है उनके जो रेवेन्यू है वो भी काफ़ी तगड़े आएंगे। अब मान लो आप यूएस के अंदर बैठे हो और आपको पता है जो एप्पल कंपनी है वो आपको 7 से 10% के आसपास के रेवेन्यू देगी, ग्रोथ देगी, because वो काफ़ी बड़ी कंपनी हो चुकी है और यूएस की जो इकोनॉमी है उसके अंदर कंजम्पशन इतना ज़्यादा नहीं है, उन सब ने एप्पल के प्रोडक्ट यूज़ कर लिए हैं। वहीं पे जो इंडियन कंपनी है उसको ये पता है कि भाई 140 करोड़ जनता है हमारे पास और अगर मैं यहाँ पे ग्रो करूंगा तो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ आ सकती है। तो जो बाहर के इन्वेस्टर्स होते हैं उन्हें भी ये समझ आता है कि भाई ये जो कंट्री है ये कंज्यूम कर रही है, यहाँ पे लोगों के पास धीरे-धीरे करके पैसा बढ़ रहा है, तो इस मार्केट को अगर मैं टैप करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को नेक्स्ट लेवल ऑफ ग्रोथ देखने को मिलती है। तो उससे क्या होता है, जितनी भी कंपनियां होती है वो अपने आप को एक्सपेंड करती हैं, उनकी अर्निंग्स अच्छी आती है, जिसको हम कॉर्पोरेट अर्निंग्स कहते हैं, जो क्वार्टरली और ईयरली लेवल के रिजल्ट्स हम नॉर्मली चेक करते हैं। अब जब क्वार्टरली ईयरली लेवल के रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं, इसका मतलब कंपनी का साइज बढ़ रहा है और कंपनी का साइज बढ़ रहा है, इसका ये मतलब है स्टॉक प्राइस बढ़ेगा और स्टॉक प्राइस बढ़ेगा, इसका ये मतलब है कि आप बहुत सारा पैसा छापने वाले हो। फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज होती है टेक्नोलॉजी का इनोवेशन होना। अगर आप सन 2000 के आसपास देखोगे और वहां पे एक बहुत ही तगड़ा बबल क्रिएट हुआ था, लेकिन उसके बीच में ना लोगों ने करोड़ों रुपए छापे थे। उस समय पे क्या हुआ था, सारे के सारे लोग डॉट कॉम के पीछे पागल थे, जिसके पास भी वेबसाइट थी सारे के सारे करोड़ों रुपए मिल रहे थे, उन्हें फंडिंग मिल रही थी, करोड़ों रुपए छाप रहे थे, लोगों को लग रहा था कुछ अलग ही हो जाएगा। और 2024 के अंदर भी सेम ही चीज आपको होते हुए दिखेगी, जिसको हम कह रहे हैं एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट या फिर मशीन लर्निंग। अगर आप देखोगे तो इस समय पे लोग पागल हैं, जिनको जरूरत है वो तो कह रहे हैं भाई मेरे प्रोडक्ट में एआई है, लेकिन जिनको जरूरत नहीं है वो भी कह रहे हैं भाई मेरे प्रोडक्ट में एआई है। तो इस समय पे आपको रियल ग्रोथ देखने को मिलेगी एआई के अंदर और इस वजह से जो हमारी इकोनॉमी है ये ग्रो भी करेगी और इसका रियल टर्म में जो ग्रोथ है उसमें इंपैक्ट होता है। कैसे? अगर एआई आएगा तो काफी सारे लोग होंगे जिनकी जॉब जाएगी डेफिनेटली, लेकिन जो प्रोडक्शन है, जो कि ग्रोथ है, जो कि प्रोडक्टिविटी है, ये सारी की सारी चीजें एक साथ इंप्रूव करेंगी और वहीं पे नई अपॉर्चुनिटीज खुलेंगी, जिससे जो जिनकी जॉब गई है अगर वो ग्रो करना चाहते हैं, नई स्किल अडेप्ट करते हैं, तो उनको कहीं और नई जॉब मिल जाएगी। तो इसी वजह से जो रियल टर्म का टेक्नोलॉजी इनोवेशन है ये भी आपको 2024 के Bull run में दिख रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और अगर आप अभी घुसते हो तो ये बबल बनने से पहले आपके मैक्सिमम रिटर्न बन सकते हैं। फिफ्थ आता है ग्लोबल पॉलिटिक्स कि भाई सारी की सारी दुनिया के अंदर ना शांति है, हर कोई अमन चाहता है, हर कोई ग्रोथ चाहता है।
हमेशा ऐसा कभी भी नहीं होता, क्योंकि अगर आप देखोगे जो यूएस की इकोनॉमी थी जब वो ग्रो कर रही थी तो वर्ल्ड वॉर टू के आसपास लड़ाई झगड़े चल रहे थे। तो ऐसा नहीं होने वाला कि पूरी दुनिया शांत है, पूरी दुनिया में सब चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन मेजर इकोनॉमी अच्छा करनी चाहिए। मतलब जो हमारी यूरोप इकोनॉमी है, यूएस है, यूके है, ये थोड़ा सा अच्छा करना चाहिए, जापान है, चाइना है, ये थोड़ा सा अच्छा करना चाहिए। तो यहाँ सबसे हम, यहाँ पे हम सबकी डिपेंडेंसी है। तो अगर ये सारी इकोनॉमी अच्छा करती हैं और इंडियन इकोनॉमी के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें स्टेबल होती हैं, हमारी जो पॉलिटिक्स, जो हमारा पॉलिटिकल एंगल है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होता है, तब वहाँ पे Bull run के अंदर एक सपोर्ट देखने को मिलता है। क्या इस समय पे बहुत ज़्यादा स्टेबल है चीज़ें? ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि you-, Ukraine Russia की वॉर हो रही है, ईरान और पैलेस्टीन की वॉर हो रही है, ये चीज़ अनस्टेबल है थोड़ी सी, लेकिन उससे डायरेक्टली इंडिया को अभी इम्पैक्ट नहीं पड़ता। वहीं पर अगर चाइना वॉर छेड़ दे या फिर पाकिस्तान छेड़ दे या फिर यूएस और चाइना के बीच में कुछ हो जाए, वहां पे अनस्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी जिसको आप कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। तो हम ये चीज़ कह सकते हैं, ये जो पॉइंट है ये आज की कंडीशन के हिसाब से थोड़ा सा स्टेबल हमें देखने को मिल रहा है। प्रॉपर स्टेबल है नहीं, प्रॉपर स्टेबल नहीं है। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि जो गवर्नमेंट है वो बिजनेसेस को पुश करें कि भाई आप ग्रो करो, लोग नए बिजनेसेस को लेकर के आए। अगर आप देखोगे जो इंडियन गवर्नमेंट है इस समय पे वो काफ़ी सारा पुश कर रही है एप्पल को कि भाई आप इंडिया में आकर के मैन्युफैक्चरिंग करो। मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते भी मैं मान लेता हूँ, आप असेंबल करो। सेम चीज़ टेस्ला के साथ चल रही है, सेम चीज़ अलग-अलग कंपनियों के साथ चल रही है। वहीं पे वो लोकल जो बिजनेसेस हैं उसको भी ग्रो करने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं पे जो बिजनेसेस हैं वो जीएसटी आने की वजह से वहाँ पे टैक्स के भी काफ़ी सारे बेनिफिट देखने को मिलते हैं। स्मॉल स्केल बिजनेसेस होते हैं। वहीं पे जो लार्ज स्केल बिजनेसेस होते हैं उनको पुश मिलता है कि भाई आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। तो अगर आप देखोगे तो ओवरऑल जो हमारी इकोनॉमी है वहाँ पे प्रो बिजनेसेस बनाने की कोशिश की जा रही है। जैसे शार्क टैंक इंडिया जैसा जो सीरियल आया, डेफिनेटली सीरियल वे में नहीं जाएंगे, लेकिन उससे थोड़ा बहुत इंपैक्ट पड़ता ही है। 2021 के अंदर भी हमारे पास 100 यूनिकॉर्न तक चले गए थे। ऑब्वियसली वो वो सारे सारे सक्सेसफुल नहीं हो सकते, लेकिन जो एनवायरनमेंट बन रहा है इंडिया का वो प्रो बिजनेस वाला बन रहा है। यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन अब सपोर्ट कर रही है छोटे बिजनेसेस को भी, तो जिससे क्या होता है कि जिससे उनके अंदर ग्रोथ आ सकती है और जो बड़े बिजनेसेस हैं उसको भी पुश किया जा रहा है, भाई इंडिया में बिजनेस करना है तो प्लांट आपको इंडिया में ही लगाना पड़ेगा। सेवन पॉइंट आता है लिक्विडिटी इंजेक्शन। 2020 के अंदर जब इकोनॉमी पूरी तरीके से ठप पड़ी हुई थी, because कहीं पे डिमांड नहीं थी, सप्लाई बहुत थी कि कंपनियां बना तो रही हैं लेकिन खरीदने वाला कोई नहीं है। क्रूड ऑयल मतलब आ रहा है लेकिन गाड़ी नहीं चल रही तो क्रूड ऑयल के प्राइसेस नहीं चल रहे थे। तब वहां पे आती है गवर्नमेंट और कहती है कि भाई एक काम करो, लोन बहुत सस्ता हो चुका है, आप साइड साइड लोन लेना शुरू करो। जब लोन लेना शुरू होता है तो जिसके पास जॉब नहीं थी 2020 के अंदर उसके पास भी जॉब आती है, और इसको हम एक तरीके से मान सकते हैं लिक्विडिटी इंजेक्ट किया जाता है। सेम तरीके से यूएस में क्या हुआ, हर एक इंसान को पैसे पकड़ा दिए गए, भाई जा करके खर्च करो, और आप खर्च कर सकते हो तो सही है, अगर नहीं कर सकते तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप सेव करके रख लो, आने वाले टाइम पे खर्च कर देना। लेकिन ये सही तरीका नहीं होता किसी भी Bull run को लाने के लिए, किसी भी अच्छे तरीके की ग्रोथ के लिए।
बिकॉज़ अगर आप इकोनॉमी के अंदर लिक्विडिटी ज़्यादा इंजेक्ट करते हो तो काफ़ी ज़्यादा बड़े ड्रॉबैक्स देखने को मिल सकते हैं। जैसे अगर आप देखोगे जो फाइनेंशियल क्राइसिस आए थे वो भी लिक्विडिटी इंजेक्शन की वजह से ही आए थे। तो इसी वजह से इसको हम कह सकते हैं आज की डेट में ऐसा कुछ मेजर लेवल पे नहीं हो रहा। लो इंटरेस्ट रेट से थोड़ी लिक्विडिटी ज़रूर आती है, लेकिन एकदम से ऐसा कुछ नहीं हो रहा जिससे हम एक बबल में चले जाएं और हम ग्रेट डिप्रेशन जैसा कुछ फील करें। तो मेरे हिसाब से इस पॉइंट से मैं हाँ और ना करूंगा, मतलब मिडल का है। ऐसा 2024 में ऐसा तो नहीं हो रहा कि भाई बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी मार्केट में आ चुकी है, ऐसा तो नहीं हो रहा। एट होता है पॉजिटिव सेंटीमेंट। और अगर आप इंडिया में देखोगे तो इंडिया में चाहे एफ आई खरीदे ना खरीदे, जो डी आई है वो दबा के बाइंग कर रहा है, जो रिटेल इन्वेस्टर है वो दबा के बाइंग कर रहा है। 2020 के बाद सबको पता चल गया भाई शेयर बाजार में पैसा बन सकता है अगर आप अच्छी कंपनी में हो, वो कंपनी के रेवेन्यू अच्छे आ रहे हैं, सस्ते प्राइस में मिल रही है। अगर आप ये तीन भी चीज़ें उठा करके इन्वेस्ट करते हो तो आपके पैसे बनने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। और लोगों ने करोड़ों रुपए बनाए हैं। तो इसी वजह से अगर आप देखोगे 2022, 24, 25 के अंदर काफ़ी ज़्यादा लोग बुलिश हैं। एफ आई का पैसा नहीं भी आ रहा था तब भी हमने इस बार की मार्केट में Bull run देखा है, जो कि हमारे लोकल इन्वेस्टर्स लेकर के आए हैं। तो ये एक पॉइंट है जो हमारे फेवर में जा रहा है, क्योंकि जो सेंटिमेंट है इंडियन इन्वेस्टर का वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। दसवां और आखिरी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है इन्फ्लेशन की एक्सपेक्टेशंस। अगर आप देखते हो तो लास्ट दो साल से क्या हो रहा था, गवर्नमेंट सारी की सारी दुनिया की इन्फ्लेशन बचाने के चक्कर में पड़ी हुई थी, बिकॉज महंगाई काफ़ी ज़्यादा ऊपर चु-, जा चुकी थी, जिस वजह से अमेरिका के तो काफ़ी सारे बैंक भी बढ़ गए बिकॉज इंटरेस्ट रेट एकदम से उन्होंने बढ़ा दिए थे। अब अगर आप देखोगे तो आने वाला प्रोजेक्शन क्या कहता है, जो लास्ट फेड की मीटिंग हुई थी उन्होंने बोला था भाई मैं आने वाले सालों के अंदर एक से छह रेट कट के आसपास ला सकता हूं, जिससे लिक्विडिटी आएगी, इंटरेस्ट रेट कम होगा, लोग लोन लेंगे, तो जो इन्फ्लेशन है वो कहीं ना कहीं कम होता हुआ दिखेगा। वहीं पर लो इंटरेस्ट की वजह से ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। तो जो इन्फ्लेशन वाला एनवायरनमेंट है वो हम पास कर चुके हैं, अब आने वाले हैं हमारे वारे न्यारे वाले दिन। तो अगर आप देखोगे तो ये भी हमारे फेवर के अंदर काम करता है। हम आने वाले टाइम में मुझे लगता है इन्फ्लेशन से रिलेटेड इश्यूज तो हम नहीं फेस करेंगे, क्योंकि फेड भी हमें डायरेक्टली इंडिकेशन दे चुका है कि भाई इन्फ्लेशन अब उनके कंट्रोल में है। तो जब फेड बता चुका है तो मैं और आप कौन होते हैं इसके ऊपर डिबेट करने वाले हैं। तो अगर ये 10 पॉइंट आपके फेवर में काम करेंगे तो इसका ये मतलब है भाई Bull run आने वाला है। 10 में से मेरे हिसाब से 8 ऐसे हैं जो हमारे फेवर में इस समय पे काम कर रहे हैं, 2 हैं जिसके ऊपर मैं इस समय पे बहुत ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, लेकिन 8 हमारे फेवर में है। इसका ये मतलब है ये जो Bull run है काफ़ी लंबा चल सकता है और काफ़ी अच्छे रिटर्न आपको बना करके दे सकता है। तो अगर कोई बैठा हुआ है कि भाई मुझे इन्वेस्ट नहीं करना, मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, एस आई पी करते रहो। अगर मार्केट और भी ज़्यादा ऊपर जाती है तो भी एस आई पी करो। बीच बीच में करेक्शन आएगा, वहां पे आपको लमसम करना है। बहुत ज़्यादा ग्रेडी नहीं होना, ग्रेडी होगे तो फंस जाओगे। थोड़ा सा पेशेंस लेकर के बैक सीट लेनी है जब मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, जब मार्केट गिर रही है तो दबा करके इन्वेस्ट करना है। ये एक स्ट्रैटेजी है जो Bull run में बहुत अच्छा काम करती है और Bull run की स्ट्रैटेजी के ऊपर मैं अगली वीडियो लाने वाला हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.